तो दोस्तों आज है 24 जनवरी 2024, लास्ट डे बाजार में एकदम से गिरावट के बाद आज फिर से बाजार में एकदम से रिकवरी देखने को मिला, जहां पे निफ्टी 50 क्लोजिंग दिया इक्कीस हज़ार चार सौ तिरपन पॉइंट पे ऑलमोस्ट 1.01% तेजी के साथ। और इसके बारे में कल रात की साढ़े दस के वीडियो में हम लोग थोड़ा डिटेल में डिस्कस भी किए थे कि नीचे की तरफ जो क्रूशियल सपोर्ट लेवल है 21,200, जो कि आज शुरुआत में हमने देखा था निफ्टी 50 ओपन हुआ था लगभग उसके नीचे, बट वहाँ पे दोस्तों जैसे ही ओपन हुआ था एकदम से बाइंग हमें देखने को मिला, जिसके कारण एकदम से ये जो लेवल्स था 21,200 बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल था, एकदम से उसके ऊपर आया। इवन बीच में भी हमने देखा था कि कुछ समय के लिए 21,200 के आसपास पहुंच गया, फिर देखिए सपोर्ट मिला बहुत बढ़िया से और एकदम सीधा सीधा देखिए सेकेंड हाफ में तो पूरा पूरा बुल रन देखने को मिला। खास करके सिर्फ और सिर्फ सेकेंड हाफ में आप देख लीजिए ऑलमोस्ट निफ्टी 50 जो है 1.19% ऊपर पहुंच गया, ठीक है। बट कल मार्केट बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रहा है, क्योंकि कल देखिए एक साथ दोनों का निफ्टी 50 और साथ में बैंक निफ्टी का ही एक्सपायरी है, मंथली एक्सपायरी। और मंथली एक्सपायरी के दिन हमने देखा कि बाजार वैसे ही थोड़ा बहुत वॉलेटाइल होता है, कभी कभार करेक्शन भी हो जाता है। और दूसरी पॉइंट ये भी है कि आज निफ्टी 50 का क्लोजिंग दोस्तों काफ़ी डेंजर जोन पे हुआ। आप पूछोगे ऐसे क्यों, एक परसेंट ऊपर जाके क्लोजिंग दिया, तो जी नहीं, निफ्टी 50 अगर आज की डेट पे अगर और 50 पॉइंट ऊपर आके क्लोजिंग देता, मतलब 21,500 के ऊपर, उसमें दोस्तों कोई दिक्कत वाली बात नहीं था, क्योंकि 21,500 इसके पहले निफ्टी 50 को मल्टीपल टाइम्स क्या सपोर्ट दिया था। अब क्योंकि एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन आज दोस्तों रेजिस्टेंस भी दे सकता है, इवन बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस दे सकता है। तो दोस्तों इसके बारे में आज रात की जो साढ़े दस की वीडियो आएगा उसमें मैं आपको पूरा डिटेलिंग में बात कर देंगे, ठीक है। मतलब कहाँ पे निफ्टी जा सकता है, आगे क्या लेवल्स है, नीचे क्या सपोर्ट है, आज के ऊपर बेस करके। खैर आज की डेट पे ना केवल निफ्टी 50, बाकी जो एशियन पीयर्स है, मतलब जो एशियन मार्केट में बाकी ज़्यादातर इंडेक्स हम, हमने देखा पॉजिटिव में क्लोजिंग दिया। एक दो इंडेक्स को छोड़ के, जैसे कि जापान की निक्केई हो गया, इसमें थोड़ा गिरावट हुआ। बाकी बात करें हैंग सेंग मतलब चाइना का साढ़े तीन परसेंट ऊपर मूव किया। शंघाई की बात करें यहाँ पे भी one point eight zero percent ऊपर मूव किया। बीएसई सेंसेक्स तो लगभग एक परसेंट के करीब मूव किया। एफटीएसई की बात करें यहाँ पे भी आप देख सकते हो zero point five eight percent ऊपर आके क्लोजिंग दिया। कॉस्पी के अंदर हल्का फुल्का करेक्शन देखने को मिला। यानी ओवरऑल बात करें आज एशियन पेस भी थोड़ा बहुत हमें पॉजिटिव में देखने को मिला। पर दोस्तों आज एक चौंका देने वाली बात हुआ, कैसा? क्योंकि देखिए बैंक निफ्टी का ना वेटेज निफ्टी 50 में ज़्यादा है। मेरे बात को अच्छे से पकड़ने की कोशिश कीजिए, अक्सर लोग इसको स्किप कर जाते हैं, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कि आपने देखा कि आज की डेट में निफ्टी 50 एक परसेंट ऊपर मूव किया। अब देखिए बैंक निफ्टी को भी मिनिमम तो आधा परसेंट मूव करना चाहिए था, बट बैंक निफ्टी में आज देखिए ऑलमोस्ट 50 से 60 परसेंट टाइम जो है नेगेटिव में ही था और क्लोजिंग दिया जस्ट ऊपर आके। तो देखिए ये जो जस्ट ऊपर आके क्लोजिंग दिया ना, इसके पीछे जो मेन रीजन है, एक तो हो गया बड़े banks, obviously H D F C bank का वेटेज निफ्टी 50 में बहुत ज़्यादा है, बैंक निफ्टी में बहुत ज़्यादा है, इसमें आज ऑलमोस्ट दो परसेंट ऊपर मूव किया। अगर हम बात करें दूसरे जो heavy weighted share Reliance industry, इसके अंदर भी almost near about one point five percent के आसपास हमें ग्रोथ देखने को मिला।
बट बाकी जो कुछ इंपॉर्टेंट बैंक्स है जिसका वेटेज भी इक्वली काफ़ी अच्छा है, ठीक है, जैसे कि एक्सिस बैंक, जैसे कि आईसीआईसीआई बैंक, आईसीआईसीआई बैंक तो आपके तीसरे पोजीशन पे आता है वेटेज के मामले में। तो यहाँ पे आज हमें काफ़ी ड्रॉप देखने को मिला, जैसे कि आईसीआईसीआई बैंक तीन परसेंट शेयर गिरा, एक्सिस बैंक की लास्ट डे रिजल्ट आउट हुआ था उसका इंपैक्ट देखने को मिला, ऑलमोस्ट ढाई परसेंट के आसपास शेयर पे करेक्शन हुआ। और जिसके चलते आज हमने क्या देखा कि बैंक निफ्टी बहुत ही ज़्यादा वॉलेटाइल था, ठीक है, मतलब जहाँ पे मार्केट की सेंटीमेंट इतना बुलिश था, खास करके ओवरऑल इंडेक्स की बात करें, जैसे कि आप देख सकते हैं आज एफएमसी सेक्टर में भी 1.61% ये देखिए मूव किया। उसके बाद बैंक निफ्टी में तो बहुत ही कम मूव देखने को मिला। आईटी सेक्टर खास तौर से आज काफ़ी अच्छा मूव दिया, खास करके आपके विप्रो हो गया, खास करके आपके Infosys हो गया, इस किस्म की जो कंपनीज इसमें भी काफ़ी अच्छा मूव देखने को मिला। निफ्टी एनर्जी सेक्टर में आज काफ़ी अच्छा मूवमेंट देखने को मिला। इवन फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर में भी थोड़ा सा ऊपर हमें क्लोजिंग देखने को मिला। ऑटो सेक्टर में भी आज ऑलमोस्ट एक परसेंट ज़्यादा मूव था। यानी ओवरऑल मार्केट की सेंटिमेंट आज दोस्तों काफ़ी बुलिश होने के बावजूद भी बैंक निफ्टी में बेसिकली ये कुछ बड़े बैंक्स हैं जिसका वेटेज काफ़ी अच्छा है, जैसे कि एक्सिस बैंक, आईसीआईसीआई बैंक, ये सारे बैंक्स की शेयर में काफ़ी गिरावट होने के कारण आज मेनली जो बैंक निफ्टी में थोड़ा सा करेक्शन देखने को मिला। क्लियर हो चुका है। But at the same time देखिए आपको ये भी भूलना नहीं चाहिए कि अभी जो ग्लोबल इशूज़ क्रिएट हुआ है उसको दोस्तों आ, मतलब इग्नोर नहीं करना चाहिए, सीधी सी बात, क्योंकि जैसे कि आप देख सकते हो लगातार न्यूज़ में यही निकल के आ रहा है कि Red Sea crisis hurt Indian export as cost soar, ठीक है, जो uh, यहाँ पे एक्स, uh, मतलब जो खर्चा होता है ना ट्रांसपोर्टेशन पर्पस, वो बहुत ज़्यादा एलिवेट हो सकता है, बढ़ सकता है। और जिसके पर्पस हमने देखा कि ये कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा कंसर्न करने वाली बात है, ठीक है, खास करके इंपोर्ट एक्सपोर्ट में पूरा पूरा यहाँ पे इंपैक्ट देखने को मिलेगा। बाकी बात करें देखिए कल रात में डाउ जोन्स के अंदर थोड़ा बहुत ड्रॉप हुआ था, नैस्डैक की बात करें 0.43% ऊपर आके क्लोजिंग दिया था। अब एक चीज़ यहाँ पे पकड़ने की कोशिश कीजिए कि आज आईटी सेक्टर में क्यों इतना ज़बरदस्त रैली देखने को मिला, क्योंकि आज आज देखिए आईटी सेक्टर में खास करके जो बड़े आईटी कंपनीज है विप्रो, Infosys, इसमें क्यों इतना तेजी था टेक महिंद्रा पे, तो इसके पीछे मेन रीज़न ये है कि कल रात में भले ही देखिए डाउ जोन्स के अंदर गिरावट हुआ था, बट नैस्डैक जो है जिसके अंदर आपका ज़्यादातर tech sector, IT sector listed है, यहाँ पे दोस्तों ऑलमोस्ट 0.43% ऊपर आके क्लोजिंग दिया था। क्लियर हो चुका है, आप कनेक्ट कर पा रहे हो ना कि किसके साथ क्या रिलेशन है। सेम चीज़ हमने देखा आज सुबह सुबह, कल भले ही देखिए डाउ जोन्स की जो फ्यूचर रात में डाउ जोन्स की इंडेक्स था वो नेगेटिव में क्लोजिंग दिया, बट आज रात में दोस्तों एक्चुअली यूएस की कुछ इंपॉर्टेंट डेटाज आउट होगा। मेरे बात को अच्छे से ऑब्जर्व कीजिए, आज रात में यूएस मतलब यूएस की इकोनॉमी की कुछ इंपॉर्टेंट डेटाज आउट होगा, ठीक है, वो मैं आपको आज रात वाली जो सारी डिटेल्स की वीडियो वहाँ पे आपको शेयर करूँगा। तो जिस पर्पस डाउ जोन्स की फ्यूचर और नैस्डैक की फ्यूचर आज सुबह सुबह दोस्तों काफ़ी बुलिश था, तो ये भी एक बहुत बड़ा वजह है कि आज आईटी सेक्टर इतना ऊपर की तरफ मूव किया, बाकी जो इंटायर सेक्टर्स है उसमें इतना अच्छा मूवमेंट देखने को मिला, क्योंकि अक्सर फ्यूचर्स में इतना ज़्यादा तेज़ी देखने को नहीं मिलता। एक्चुअली कुछ इंपॉर्टेंट इकोनॉमिकल डेटा आज रात में दोस्तों आपको मालूम पड़ेगा, ठीक है, तो वो डेटा आउट होने के कारण मतलब होगा बहुत जल्दी, जिस पर्पस मार्केट में जो फ्यूचर्स में थोड़ा थोड़ा ऊपर की तरफ मूवमेंट देखने को मिला। तो आज रात की दोस्तों साढ़े दस वाली वीडियो मिस मत करना। अब जैसे कि आपको मालूम है कि इक्विटी मार्केट के साथ आपकी बॉन्ड मार्केट का ऑलमोस्ट यहाँ पे अपोजिट यहाँ पे रिलेशन है। तो जैसे कि आपने देखा कि अभी इक्विटी मार्केट में मतलब जो डाउ जोन्स या नैस्डैक की फ्यूचर में क्योंकि पॉजिटिव में चल चुका है, अब यहाँ पे आप कनेक्ट कर पा रहे हो। इसके पहले भी आपको कई बार बोल चुका हूँ कि बॉन्ड्स मार्केट अपोजिट यहाँ पे जो इंपैक्ट होता है, यहाँ पे आप देख सकते हो अभी फिलहाल zero point eight five percent drop हो चुका है। बाकी बात करें देखिए ब्रेंट क्रूड या क्रूड ऑयल के अंदर कोई बहुत बड़ा भी तेज़ी या गिरावट देखने को नहीं मिला, ऑलमोस्ट अभी फ्लैट चल रहा है। खैर दोस्तों आज के डेट में बहुत सारे शेयर में जो लगातार गिरावट देखने को मिला था लास्ट डे एकदम से बाउंस बैक हुआ, उनमें से ऑब्वियसली एक शेयर है H D F C bank, जो कि लगातार दो तीन दिन से हमने देखा एकदम से क्रैश किया था, जिस दिन रिजल्ट आउट हुआ था उसके नेक्स्ट डे ही क्रैश किया था, उसके बाद से लगातार ड्रॉप हो रहा था। लास्ट डे भी ऑलमोस्ट चौदह सौ के करीब करीब पहुंच गया था। आज की डेट में ऑलमोस्ट दो परसेंट ऊपर आके क्लोजिंग दिया, तो ऑब्वियसली इसका वेटेज बहुत ज़्यादा है। रिलायंस इंडस्ट्री भी हमने देखा था बीच में थोड़ा बहुत यहाँ पे ड्रॉप हुआ था रिजल्ट आउट होने के बाद, आज की डेट में फिर से एकदम से बाउंस बैक देखने को मिला। बट हाँ क्लोजिंग अगर सत्ताईस सौ के ऊपर होता तो वो काफ़ी मायने रखता आई थिंक, तो कल फिर से एक और बार टेस्ट हो सकता है सत्ताईस सौ के आसपास, बट फिलहाल देखिए आज सत्ताईस सौ के काफ़ी नज़दीक पहुंच भी गया था शेयर। बाकी बात करें देखिए एक्सिस बैंक के अंदर गिरावट था, आईसीआईसीआई बैंक, ये सारे हैवीवेट शेयर है निफ्टी फिफ्टी के, इसमें आज गिरावट देखने को मिला। बट अच्छी बात यह है कि वेदांता के अंदर दोस्तों आज ऑलमोस्ट चार परसेंट से ज़्यादा तेज़ी में क्लोजिंग दिया। और ऐसे में देखिए कल यानी 25 तारीख, थोड़ा नोट कर लीजिए, कल 25 तारीख वेदांता की क्या क्वार्टर थ्री की रिजल्ट आउट होगा। और आप सभी को मैं रिक्वेस्ट करूंगा चैनल के साथ जुड़े रहिए, कल जैसे ही आउट हो जाएगा मैं आपको तुरंत शेयर कर दूंगा। आज भी वैसे ही बहुत सारे कंपनी के रिजल्ट आउट हुआ है जिसके ऊपर हम आगे वीडियो में चर्चा करेंगे। Infosys लिमिटेड की बात करें, Infosys लिमिटेड में आज काफ़ी अच्छा मूवमेंट देखने को मिला, खास करके सेकेंड हाफ में। उसके पीछे रीजन देखिए मैं आपको क्लियर कर दिया कि नैस्डैक कल रात में तेज़ी में क्लोजिंग दिया था। सुबह सुबह हमने क्या देखा अभी कि नैस्डैक का जो फ्यूचर है उसमें काफ़ी अच्छा मूवमेंट पॉजिटिवली देखने को मिला। तो जिस पर्पस Infosys की बात करें, विप्रो की बात करें, इसमें तेज़ी था। बहुत सारे शेयर आगे क्रैश, मतलब कल के डेट में क्रैश किया था, जैसे कि रेलवे सेक्टर खास करके आज फिर से बाउंस बैक किया, जैसे कि आपने देखा I R F C किया ऑलमोस्ट सात परसेंट ऊपर आके क्लोजिंग दिया। एयरकॉन के अंदर भी बाउंस बैक हुआ पाँच परसेंट, are V N L भी देख लीजिए, या I R C T C की शेयर भी ऑलमोस्ट साढ़े चार परसेंट ऊपर आके क्लोजिंग दिया। तो धीरे धीरे देख जैसे कि देखिए यहाँ पे बढ़ता जाएगा, मतलब इंटरिम जो बजट है सामने फर्स्ट फरवरी के दिन, वैसे वैसे आपको ये सारे सेक्टर के अंदर भी रिकवरी देखने को मिलेगा। बाकी बात करें आज जैसे कि आपने देखा रिन्यूएबल सेक्टर के अंदर भी फिर से तेज़ी देखने को मिला, ठीक है। आज देखिए इरेडा के ऊपर भी पाँच परसेंट अपर सर्किट में फिर से जो कि पॉजिटिव में क्लोजिंग दिया, ठीक है। तो इससे रिलेटेड दोस्तों आगे वीडियो में हम कवर करेंगे नेक्स्ट कुछ वीडियो में, देखते जाइए। और लास्ट एंड फाइनल दोस्तों डिफेंस सेक्टर के अंदर भी आज फिर से पॉजिटिव मूवमेंट देखने को मिला, जो कि कल डिफेंस सेक्टर की स्टॉक्स के अंदर भी काफ़ी गिरावट हो चुका था। बाकी दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करूंगा। कोई भी डाउट्स है, कोई भी सवाल पूछना है, कोई भी शेयर्स के बारे में पूछना है खासतौर से, प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।